अगली बार संतरे के छिलकों को फेंकने से पहले उससे बनाएँ ये बहुत ही बढ़िया साबुन जो कि देगा आपको बेदाग गोरा निखार। इस साबुन को देखकर कोई भी ये नहीं कह सकता कि इसे मैंने घर पे बनाया है। इतना बढ़िया साबुन तैयार हुआ है। इसे अगर आप रेगुलर यूज़ करते हैं तो आपका रंग तो निखरेगा ही और जो दाग धब्बे हो जाते हैं हमारे शरीर पे वो भी धीरे धीरे फीके पड़ने लगेंगे और साफ़ हो जाएँगे। बहुत सारे लोग कहते हैं कि झाग नहीं देता है, तो बिल्कुल झाग देगा, आपके सामने है। तो आइए देखते हैं इस साबुन को मैंने कैसे बनाया है।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा Geetakinnu lifestyle में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आज का ये मेरा ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, दूसरों के साथ शेयर करिएगा, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी वीडियोस का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिले। आइए वीडियो शुरू करते हैं।
तो इस साबुन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सोप बेस लिया है 100 ग्राम। अगर आपके पास सोप बेस नहीं है तो आप पियर्स साबुन का इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे मैं सोप बेस क्यों इस्तेमाल करती हूँ, क्योंकि इसमें बहुत कम केमिकल्स का इस्तेमाल होता है जिससे हमारे शरीर को ये नुकसान नहीं पहुँचाता है। आप नहीं ख़रीदना चाहते तो आप ले सकते हैं पियर्स साबुन, और अगर सोप बेस ख़रीदना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ से ख़रीद सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने साबुन को इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया है। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट है। अब इसे मैं एक बाउल में डालने वाली हूँ। अब मेरे पास ये कांच का बाउल है जो कि हीट प्रूफ है, आप चाहे तो इसे स्टील के बाउल में भी डाल सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे एक संतरा ले लिया है और इस तरह से मैं इसे छील लूँगी। हमें संतरा नहीं चाहिए, इसके छिलके हमें चाहिए। और जब भी आप संतरा खाते हैं तो उसके छिलके आप संभाल के रख सकते हैं और उससे ये साबुन बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फ्रेश छिलकों का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहे तो सुखा के भी छिलकों का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने पहले जो छिल संतरा है उसे अच्छे से धो लिया था। धोने के बाद ही आपको संतरा इस्तेमाल करना है। अब मिक्सी का जार लेंगे और इसके अंदर इस तरह से संतरे के छिलके को छोटे-छोटे टुकड़ों में करके डालेंगे। अगर बड़े डालेंगे ना तो पिसेगा नहीं सही से। अब इसे पीसने के लिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा गुलाब जल का इस्तेमाल कर रही हूँ ताकि ये आसानी से पिस जाए। कई बार सूखे होने की वजह से पिसता नहीं है, तो थोड़ा सा हम गुलाब जल अगर इसमें ऐड कर देंगे तो ये बहुत ही आसानी से पिस जाएगा। और मैं इसे गुलाब जल से क्यों बना रही हूँ, एक तो खुशबू बहुत ही अच्छी आएगी, साथ ही अगर पानी अगर आप डालते हैं तो ये साबुन जल्दी ख़राब हो जाएगा। गुलाब जल का इस्तेमाल करेंगे तो जल्दी ये ख़राब नहीं होगा, आप इसकी जो शेल्फ़ लाइफ है वो बढ़ जाती है। तो मैं इसे पीस के लाती हूँ, इसको दिखाती हूँ। ये देखिए कुछ इस तरह का मैंने पेस्ट तैयार कर लिया है। एकदम गाढ़ा पेस्ट है, ज़्यादा गुलाब जल नहीं डालना है, ज़्यादा डाल देंगे तो बहुत गीला हो जाएगा। हमें सूखा सूखा इसे इस तरह से रखना है। तो अब मैं इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ और उसके बाद इसमें हम कुछ चीज़ें और ऐड करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये हल्का सा दानेदार है, बहुत ज़्यादा बारीक पेस्ट नहीं तैयार होगा। तो इसी तरह का हमें चाहिए।
इसमें जो अगली चीज़ मैं मिलाने वाली हूँ वो है एलोवेरा जेल। यहाँ पे आपको फ्रेश एलोवेरा जेल बिल्कुल नहीं मिलाना है, मार्केट वाला मिलाना है और कोशिश करें जो ट्रांसपेरेंट वाला आता है वही मिलाएँ। तो यहाँ पे एक चम्मच एलोवेरा जेल मिलाने के बाद अब मैं इसमें एक टीस्पून मिला रही हूँ ग्लिसरीन, जो कि हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनाता है और एलोवेरा के फ़ायदे तो सभी जानते हैं कि कितना अच्छा होता है स्किन के लिए। साथ ही एक विटामिन ई का कैप्सूल डाल देंगे ताकि जो हमारी स्किन है वो बेदाग गोरी तो बने ही, साथ ही हमारी स्किन एकदम मॉइस्ट हो जाए, जैसे छोटे बच्चों की स्किन होती है एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट। तो यहाँ पे इसे मैंने मिक्स कर लिया है और कुछ इस तरह का गाढ़ा पेस्ट तैयार कर लिया है। अब गैस पे मैंने एक पैन रखा है, उसके अंदर पानी उबलने के लिए रख दिया था और उसके ऊपर मैं ये बाउल रख दूँगी। जैसे जैसे पानी उबलेगा ये जो हमारा सोप बेस है वो मेल्ट होता जाएगा। तो इसे मेल्ट होने देते हैं। यहाँ पे देखिए हल्का हल्का सा मेल्ट होना शुरू हो गया है। गैस को मैंने थोड़ा धीमा कर दिया है ताकि पानी उछल के सोप बेस के अंदर ना आ जाए। तो पानी बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए सोप बेस में, नहीं तो सोप हमारा ख़राब हो जाएगा। यहाँ पे ये देखिए किस तरह से मेल्ट हो गया है, पूरा जो सोप बेस है वो पिघल चुका है। अब जो पैक हमने तैयार करके रखा था वो पैक हम इसके अंदर ऐड कर देंगे कुछ इस तरह से। ये देखिए पूरा पैक मैंने ऐड कर दिया है और इसे मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। अच्छे से इस तरह से जब मिक्स करेंगे ना तो ये लम्स ख़त्म हो जाएंगे और पूरा ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। मैं आपको दिखाती हूँ मिक्स करके। तो यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल रही हूँ, जो कि टोटली ऑप्शनल है। मैं इसका थोड़ा सा कलर चेंज करना चाहती हूँ ताकि इसका कलर जो है थोड़ा सा ऑरेंजिश आ जाए, देखने में लगे कि ऑरेंज का साबुन है। ये टोटली ऑप्शनल है। वैसे हल्दी जो होती है वो स्किन के लिए अच्छी होती है, ग्लो लेकर आती है, तो आप डाल भी सकते हैं, नहीं डालना चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा इसमें जब हल्दी डाला तो हल्का सा इसका कलर चेंज हो गया है, क्योंकि हल्दी जब सोप बेस के साथ रिएक्ट करती है तो हल्का सा रेड कलर आता है, तो रेड और येलो कैसा हो जाता है, ऑरेंज, तो इसलिए मैंने डाला है। और वैसे भी हल्दी हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है, तो आप डाल भी सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो बेस है वो बिल्कुल तैयार है। अब मैंने यहाँ पे एक सोप मोल्ड लिया है इस तरह का, और ये मैंने ऑनलाइन लिया था। इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप चेक कर लीजिएगा। या फिर आप किसी भी जो डिस्पोजेबल कप वगैरह होते हैं उसके अंदर भी इसे बना सकते हैं अगर ये नहीं ख़रीदना चाहते हैं। तो यहाँ पे दो डिज़ाइन के मैं बनाने वाली हूँ। एक मैंने ओवल शेप बनाया है, साथ ही मैंने थोड़ा सा बचा हुआ था तो वो उसके अंदर आ, मैंने राउंड वाले में डाल दिया है, गोल वाले में। तो आप देख सकते हो वो पूरा नहीं भरा है। वैसे मैं एक साबुन के लिए हमेशा 100 ग्राम का इस्तेमाल करती हूँ सोप बेस का, तो वो बहुत अच्छे से साबुन आपका बनता है। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा बच गया था तो वो छोटा सा साबुन बनेगा और एक पूरा बनेगा। तो यहाँ पे मैं इसे चार से पाँच घंटे के लिए सेट होने के लिए छोड़ दूँगी। बहुत सारे लोग कहते हैं फ्रिज में रखना है, तो फ्रिज में रखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इसे चार पाँच घंटे के लिए बाहर छोड़ दीजिए, बहुत अच्छे से ये सेट हो जाता है, ठंडा हो जाता है। फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
तो यहाँ पे देखिए हमारा सोप कितने अच्छे से सेट हो गया है, एकदम टाइट सोप बना है। बहुत सारे लोगों की कंप्लेंट आती है कि मैम हमारा साबुन सॉफ्ट है, जमा नहीं अच्छे से। तो क्या गलती करते हैं वो भी मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगी कि कहाँ पे आप गलती करते हैं। तब तक यहाँ पे मैं दोनों साबुन आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी बढ़िया शाइन आ रही है, चमक मार रहा है, बिल्कुल मार्केट के साबुन की तरह। अगर पैक करके बेच देंगे ना तो भी बिक जाएगा, बहुत ही आसानी से लोग इसे ख़रीद लेंगे। मैं आपको इसे दिखाती हूँ कितना अच्छा झाग देता है। तो यहाँ पे साबुन देखिए बहुत अच्छे से सेट हुआ है। बहुत लोग कहते हैं कि हमारा साबुन सेट नहीं होता है क्योंकि वो पैक की क्वांटिटी ज़्यादा रखते हैं, सोप बेस कम रखते हैं। आपको हमेशा सोप बेस ज़्यादा रखना है, पैक की क्वांटिटी कम रखनी है, तो आपका साबुन बहुत अच्छे से सेट होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये साबुन कितना बढ़िया झाग दे रहा है। बहुत सारे लोगों की कंप्लेंट होती है झाग नहीं देता है, तो मेरे तरीके से बनाएंगे तो झाग भी देगा, रंग भी आपका साफ़ करेगा और बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और दो तीन महीने तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। वैसे मेरे चैनल पे बहुत सारे सोप वीडियोस हैं, आप उन्हें भी चेक कर सकते हैं। मैंने अलग-अलग तरह के सोप बनाने सिखाए हैं जो कि आपकी स्किन को बहुत ही ज़्यादा निखारने वाले हैं। इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आता है और इस तरह के साबुन बना के मैं खुद अपने पे यूज़ करती हूँ और मैं कभी भी मार्केट से साबुन नहीं लेती हूँ, इन्हीं साबुन को इस्तेमाल करती हूँ, तभी मेरा जो कलर है वो इतना ज़्यादा फेयर है और इतना साफ़ आपको नज़र आ रहा है। तो आप भी इसे ट्राई करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें।